नाजरीम रहनुमाय तिप को डॉक्टर अन्वर साइद, मेंबर सेंटरल कॉंसिल ओफ इंडियन मेडिसिन, मिनिस्ट्री ओफ आयूज, गौर्वर्मेंट ओफ इंडिया, एक्स चेर्मेन बर्ड ओफ इंडियन मेडिसिन यूपी का प्यार भरा आदाब सबसे पहले मैं रहनुमाय तिप से जुड़ी हुई टीम को चैनल शुरु करने की मुबारक बात पेश करता हूँ, हास्तोर पर जो इसके एडिटर हैं, फोटोगराफर हैं, उनको मुबारक बात पेश करता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि इस चैनल के जरिये तिप से मतालि अफराद के साथ साथ आम लोग भी इस प्रफाजा हासिल कर सकेंगे अभी तक तक तकरिवन चार लेक्चर्स रहनुमाय तिप के जरिये आपके सामने पेश किया जा चुके हैं जिनमें डॉक्टर एतशामुल्हकसिद्यकी सुप्रिंटेंडेंट हस्पिटल जामियती ब्याद ब्यादेव बन्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् एक हजार वीडियो रहनमाय तिप की लाइक की जा चुकी है और पान सो से साथ सो वीवर्स इस चैनल के जरीए हम लोगों से जुड़ चुके हैं चुकी यह चैनल जामिया तिब्या देवबन जुकी यूजी और पीजी कॉलिज है इंडियन सिस्टम अफ मेडिसिन का शमी में मसाइदी श्पेशिलिटी हॉस्पिटल पर जॉएंट स्पेइन फंडिट बाइ मिनिस्ट्री आई यूज गोर्मेंट अफ इंडिया जामिया रेमेडीज देवबन जामिया हेल्थ केर देवबन पैरा मेडिकल पॉलिज जामिया तिवबन के इश्टराक से ये चैनल शुरू किया गया है इस चैनल को शुरू करने का मकसद जो इसके पीछे हमारी सोच रही है वो खास तोर पर यूनानी सिस्टम है वो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो पब्लिसिटी के फुगदान की वज़े से दूसरे सिस्टम जो आयूश के चल रहे हैं जैसे आयूर्वेद का है और आपका सिद्ध का है योगा का है उसके जेल में जो भी सिस्टम आ रहे हैं उन में यूनानी सिस्टम वो थोड़ा सा कंपरेटिवली अगर कहेंगे तो इतना तरकी नहीं कर पाया है तरकी तो माशालला खूब कर रहा है अगर उसको आप देखें फर्दन फर्दन उसके जो शौबजात है खास तौर पर इलाजबी तद्बीर का शौबजा जो है उसकी वज़े से इन पिछले पांस साथ सालों में यूनानी सिस्टम को बहुत नाम मिला है लेकिन जो मैंने पहले तथकरा किया कि पबलिसिटी की कमी की वज़े से और इस चीज़ को दूर करने के लिए और इस चीज़ की वर्ज़ से तो ये कमी महसूस होती थी कि जो तल्बा हैं इदारों में ताली महसिन करने वाले या जो असाज़ा हैं जो वहाँ पर खिद्मात अंजाम दे रहे हैं या जो मैनेजमेंट है उन इदारों का एक दूसरे से एक दूसरे के इदारे से इनके बीच में कोई इंट्रेक्शन ना होनी की वज़े से जो वहाँ पर तहकीक हो रही हैं या जो वहाँ पर जिस अंदाज में नई नई टेक्निक के जरीए इलाज और मालजे में या तद्रीसी जो भी फ्रायज अंजाम दे रहे हैं उसमें जो नई चीज़े आ रही हैं या प्रैक्टिकली तोर पर कोई नई चीज़े सामने आ रही हैं वो एक दूसरे से शेयर नहीं होती है एक तो खास्त तोर पर ये मकसद था इस चैनल को शुरू करने का दूसरा मकसद तो खास्त तोर पर प्रैक्टिशनर के लिए कि मुक्तलिफ इदारों में ये चैनल शुरूर करने का मकसद खालिस जामिय तिब्या देवबन या जामिय रेमिडीज देवबन या शमी मेमस साइदी स्पेशलिटी सेंटर ओफ एक्सिलेंस फंडिड बाइ डिपार्टमेंट ओफ आयूश देवबन खास तोर पर इनके लिए या इनके स्टाफ असाज़ा या स्टूडेंट्स के लिए नहीं बनाया गिया इसका मकसद बनाने का ये भी है कि जो सेंटर्ल कॉंसिल ओफ इंडियन मेडिसिन में वक्तन फवक्तन कुछ अमेंडमेंट हो रहे हैं इदारों के लिए जाब्त बन रहे हैं या उनमें कुछ तर्मीम हो रही है मिनिस्ट्री ओफ आयूश की तरफ से MSR मिनिमम स्टेंडर आफ रिक्वाइर्मेंट में कुछ तबदीली आ रही है या मनजूरी से मुतालिख कुछ नए अमेंडमेंट आ रहे है या CCRUM जो की एहम महत्मा है युनानी सिस्टम का जहां पर रिसर्च का काम होता है सेंट्रल कॉंसिल फॉर रिसर्च वहां पर क्या-क्या नई तहकिकात हो रही है चाहे वो नेशनल लेविल पर हो या इंटरनेशनल लेविल पर तो उनको आवाम तक पहुँचाना और खास तोर पर तिप से जुड़े हुए असाज़ा और तलबा हज़रात तक पहुँचाना इस मकसद के लिए इस चैनल की शुरुआत की गई है और मैं समझता हूँ कि इस चैनल के जरीए रहनुमाय दिप के जरीए इसका नाम रखने का मकसद भी जो इसके पीछे है ये इंशालला रहनुमाई करेगा सिस्टम के लोगों के भी और जो इस सिस्टम से जुड़े वे नहीं है और इलाज मौल जे के लिए युनानी हॉस्पिटल्स में जाते हैं उनके लिए भी ये मुफीद साबित होगा जहां तक इस चैनल के पीछे जो सरप्रस्ति कर रहे हैं इदारे उसमें खास तोर पर जो एहम तरीन सरप्रस्तिजी सिदारे की है जामिया तिब्या देवबन जहां पर बी-उ-एम-एस और एम-डी की तालीम दी जाती है जामिया रेम-डीज देवबन युनानी मैनुफेक्टरिंग यूनिट जामिया हेल्थ केर आयरवेदिक मैनुफेक्टरिंग यूनिट और परामेडिकल जामिया कॉलिज जिसमें नर्सिंग युनानी, नर्सिंग आयरवेद, फार्मेसी युनानी और फार्मेसी आयरवेद जो की बोर्ड ऑफ इंडियन मेडिसिन यूपी से मन्जूर शुदा इदारा है उसका निसाब बढ़ाया जाता है जिस तरह ये चारो इदारे जो की रहनुमाय तिब की सरप्रस्ति कर रहे हैं आज अलहम्दुलिल्ला अपने उरूज पर हैं उसी तरह रहनुमाय तिब चैनल भी इंशालला अपने उरूज को पहुँचेगा और इसका फायदा पुरी तिबी दुनिया को आवाम को पहुँचेगा जहां तक जामिय तिबिया देवबन के तारुफ के मतालिक बात की जाए तो आप सबी हजरात बाखुबी वाकिफ हैं कि इस इदारे के बानी मरहूम प्रोफेसर हकीम शमीम एहमस सही दी जो कि सन 1962 में दारुलूम देवबन के कायम करदा इदारा जामिय तिबिया देवबन जामिय तिबिया दारुलूम देवबन में बहसियत लेक्चरर के देवबन तश्रीफ लाए और यहां मुकीम हुए और तक्रीबन 1962 से 1984 का एक तवील अरसा जामिय तिबिया दारुलूम देवबन में दर्स और तद्रीज के जिम्मेदारी पूरी करते हुए उन्होंने वक्फ किया कुछ नामसाइब हाला यह यह कहें के वक्फ ने करवट ली और यह भी कहा जा सकता है कि अल्ला ताला को प्रोफेसर हकीम शमीम हमस साइदी से उससे कहीं बड़ा काम लेना था कि दारुलूम देवबन की इंतजामिया की तरफ से एक सरकुलर जारी हुआ जामिया तिप्या देवबन जो की दारुलूम की सरप्रस्ती में चल रहा था कि उसको आगे ना चलाया जाए उसके पीछे की जो वजुहात हैं यह जो दारुलूम को डिसीजन लेना पड़ा एक तो सबसे बड़ी वजुहात या वजह कहेंगे उसके पीछे कि शायद असरी तालीम का जो मकसद है वो दारुलूम के एजेंडे में शामिल नहीं है दूसरा उसको बंद करने का मकसद कि गौर्मिन्ट आफ इंडिया की तरफ से जापते बदले और एक नया सरकुलर जारी हुआ कि डिपलूमा कोर्सिस जितने भी हैं इस सिस्टम के वो बंद किये जाएंगे माजी में सिर्फ डिग्री कोर्स ही चलाया जाएंगे इस मतालिक कोई और्डर या सरकुलर दारलूरूम बेवबंद को भी मौसूल हुआ गौर्मिन्ट की तरफ से हाला कि मनजूरी से मतालिक या सेकिंड शेडूल में शामिल करने से मतालिक जो डिपलोमा कोर्स चल रहा था उसमें प्रोफेसर हकीम शमी मेहम साइदी का एहम रोल रहा और मुक्तसर मुसल्सल भाग दोड और मुक्तसर वक्त में उसको मनजूरी दिलाई सेकिंड शेडूल में शामिल कराया गिया बाराल इंतजामिया दारूलूम देवबंद ने उस इधारे को बंद करने का डिसीजन लिया और 1984 में जामिया तिविया दारूलूम देवबंद बंद कर दिया गया जिसका नुखसान या खमियाजा पूरी कौम को भुगतना पड़ा लेकिन 1984 से 1986 दो साल का वखवा प्रोफेसर हकीम शमीम एमस साइदी के लिए बड़ा बेचैन कुन रहा और इस वखवे में मुस्तकिल इसी बारे में सोचते रहे कि दारूलूम के फारिगीन या दारूलूम की भी सनत पर पहले रेजिस्टेशन हो जाते थे तबीब की हैसित से बौर्ड ओफ इंडियन मेडिसन में और यहां से फारिग होने के बाद तिबिया कॉलिज में जामिया तिबिया देवबंद में औरियन्टल साइड के लोगों को बढ़ने का मौका मिलता था और तबीब बनकर वो माशरे की खिद्मत करते थे एक बड़ा नुकसान था इस बेचेनी ने उनको सुकून से बैटने ना दिया और 1987 में एक नया इदारा कायम करने के लिए उन्होंने एक मिटिंग बुलाई दू और जामिया तिबिया दारुलूम देवबंद के फारिगीन जो उनके शागिर्थ थे उन सब को उस मिटिंग में मदूख किया पहली ही मिटिंग में तकरीबन पचास साथ जो तबीव हजरात थे दारुलूम दामिया तिबिया देवबंद से फारिग थे वो उनकी शिरकत हुई और उसमें मेंबर साजी की गई तकरीबन एक हजार रुपिया मुझे याद है जो उस वक्त लाइफ मेंबर्शिप के एक्षन हुआ उस वक्त पहली मिटिंग में और उस 20,000 से 1987 में इस इधारे की शुरुआत हुई एक किराय के मकान में जो कि आज भी तलेड़ी चुंगी पर देवबंद में वाक्य है उसमें इधारे की शुरुआत हुई 1987 से 1990 तक दर्स और तद्जीस का काम उस बिल्डिंग में चलता रहा साथ साथ उसके जमीन जमीन खरीदी गई कुछ और तामिरी काम भी चलता रहा 1990 में उस किराय की इमारत से पूरा साथ उसामान और वहां की जो किलासिस हैं उनको निहां तीन चार कमरे पर मुश्टमिल एक बिल्डिंग थी तैयार हो गई थी उसमें मुन्दकिल किया गया और आहिस्ता आहिस्ता अलहमदुलिल्ला आज ये कैमपस मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के जो मायोनास तिब्बी इदारे हैं उनमें अपनी एहमियत रखता है तो मिनिमम स्टेंडर्ड के रेकार्डिंग अगर देखेंगे हाला कि उस वक्त कोई मिनिमम स्टेंडर्ड गॉर्मेंट की तरफ से नाफिज नहीं हुआ था लेकिन आज अगर देखा जाए तो मिनिमम स्टेंडर्ड जो मिनिस्ट्री फायूश का है उसके हंडेट परसेंट पेरामीटर्स पर ये इदारा अपना जो जापते हैं वो फुल्फिल करता है ये इस इदारे के बानी उनकी सोच और उनकी जो काविशे हैं उनको हम सलाम करते हैं जहां तक इदारे की मन्जूरी से मुतालिख बात कही जाए तो 1990 में जामिय तिव्या देवबंद को सुबाई हकूमत की तरफ से नोजेक्शन सार्टिफिकेट हासिल हुआ और 1991 में सेंटरल कॉंसिल आफ इंडियन मेडिसिन न्यू डेली और कानपुर इन्वर्स्टी के जरिए इलहाक और मन्जूरी हासिल हुई 1991 से लगातार आज तक अलहम्दुलिल्ला इस इदारे को मन्जूरी हासिल होती आ रही है और कानपुर इन्वर्स्टी से मुस्तकिल इलहाक इस इदारे को हासिल है अभी 2015 से एक स्टेट गौर्रमेंट का सर्कुलर आया रीजनल इन्वर्स्टी से इलहाक जो तिब्या कॉलिज है या आयरवेदिक कॉलिज है इस इन्वर्स्टी के अंडर में जो भी कॉलिज चल रहे हैं इन्वर्स्टी से इलहाक लेना होगा तो उस निजबस से भी हमारी चरंड सिंग इन्वर्स्टी मेर्ट से जामियत इब्या देवबन को मुस्तेखिल इलहाक हासिल है आज इस इदारे के तकरीबन आठ से दस हजार फारिगीन मुक्तलिफ सुवों में कौम की खिदमत कर रहे हैं और अपने आप में जो हिंदुस्तान के चवालिस या पैंतालिस तिब्या कॉलिज हैं उन में जामियत इब्या देवबन का अपना नाम है अपना वजूद है रहनुमाय तिब के सरप्रस्ति कर रहे हैं दूसरा इदारा शमीम एमस साइदी हॉस्पिटल फॉर जॉइंट स्पेन क्योंकि हमारा सेंटर ओफ एक्सिलेंस मिनिस्ट्री ओफ आयूर से मन्जूर शुदा है उसके बारे में बताना चाहूंगा कि इस हॉस्पिटल का क्याम का मश्वरा तो जामियत इब्या देवबन के बानी प्रोफेसर शमीम एमस साइदी के सामने ही शुरू हुआ था लेकिन बदकिस्मती कहेंगे कि 2010 में इस हॉस्पिटल को कायम करने का इलाजबी तद्बीर से मतालिख मश्वरा अमल में आया और 2010 में ही प्रोफेसर हकीम शमीम एमस साइदी साब की तद्बियत खराब गुई और 2011 में जन्वरी 2011 में वो वफात पा गए 2011 में इस हॉस्पिटल को हमने उनी ही के नाम से शमीम एमस साइदी के नाम से मनसूब किया और मिनिस्ट्री ओफ आयूश को एक प्रोजेक्ट बना कर महाँ पर सब्मिट किया तक्रीबन तीज बैट पर मुच्तमिल यह हॉस्पिटल जिसमें दलक वेने सेक्शन फस्द जिसे कहेंगे हिजामा इस्टीम बात सोना बात जोंक और मुच्तलिफ जदीद खिसम के आलाद के जरीए इलाज जो की बी पी अल कार्ड धारक जो लोग है बहुत गरीब लोग हैं उनके लिए उनकी डाए उनको इलाज मौलजा और खास तोर पर उसके साथ साथ उनको डाइट प्रोवाइट कराने से मुतालिख प्रोजेक्ट हमने आयूश के सामने पेश किया सबमिट किया और अलहमदुलिल्ला आयूश मिनिस्ट्री ने उसको एक्सेप्ट किया और हिंदुस्तान में मैं समझता हूँ वाहिद इदारा है मिनिस्ट्री आफ आयूश का जो 100% बेड उकुपैंसी के साथ आज दूर दरास से आय हुए गरीब वा मजदूर जो लोग इलाज नहीं करा सकते बी पी अल कार्ड दारक हैं या उनके अलावा जो लोग हैं उनके लिए भी हमने खुसूसी रियाएट के साथ यहां एहतमाम किया है उनका भी इलाज यह हॉस्पिटल और यहां का इंतजामिया कर रहा है तीसरा इदारा जो की बहुत एहम है और इदारे के बानी हकीम शमी महमस सईदी साब का उस तरफ बहुत जोड था और बार बार उस तरफ ताकीत करते रहते थे के यूनानी मैनुफेक्चरिंग यूनिट कोई हमारी होनी चाहिए चाहे एक ही दवा हम बनाएं लेकिन ऐसी दवा बनाएं के वो क्वालिटी में खरा उतरे और वो इदारे की बैक बोन साबित हो लेकिन फिर यही कहूंगा के ये काम भी शायद उनके सामने मन्जूर नहीं था अल्ला ताला को और दो हजार बारा या तेहरा में हमने जामिया रेमिडीज देवबंद की शुरुआत की मुरकब और मुफरद दोनों ही तरीखे की दवाएं वहां पर बनाना शुरू की क्लासिकल और प्रिटेंट के लाइसेंस हमें हासिल हुए साथ आठ साल के मुफ़शर वक्षे में आज हमें इत्मिनान है के जामिया रेमिडीज ने जो नाम जो शौरत हासिल की है किया इसके प्रोड़क्ट जो मार्कीट में तहलका मचा रहे हैं लोग की तरफ से जो डिमांड मुस्तकिल आ रही है इसकी क्वालिटी को देखते हुए तो हम लोग मुतमईन है इस तरफ से के माशालला जामिया रेमिडीज के तकरीबन धाई सो प्रोड़क्ट मार्कीट में आज पहले हुए हैं जो कि क्लासिकल है पचास तकरीबन पेटेंट प्रोड़क्ट जो हैं हमारे वो मार्कीट में डिस्ट्रिब्यूट हो रहे हैं लोग पर्चेज कर रहे हैं मुक्तलिफ स्टेट में बहुत अच्छा रिजल्ट उसका जामिया रेमिडीज की तरफ से आ रहा है जहां तक पेरामेडिकल कॉलिज की बात कहेंगे वो भी इसकी पुष्ट पनाई कर रहा है चैनल की बोर्ड ऑफ इंडियन मेडिसन यूपी में जब मैं चैर्मेन बना समाजवादी पालिटी सरकार थी अकलेश यादा हो जी ने तकरीबन 75,000 रेजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर में से मेरे नाम का इंतखाब किया और मुझे बोर्ड ऑफ इंडियन मेडिसन यूपी का चैर्मेन नामित किया मेरे जहन में हमेशा एक चीज एक मसला रहता था कि यूनानी और आयरवेदिक हॉस्पिटल जो हैं वहाँ पर अमोमन डिस्पैंसरी या आई पीडी जो इंडोर है या ओपीडी में जो नर्सिस और फार्मेसिस्ट काम करते हैं वो मॉडर्टन साइट से उसका पता होता है ना उन दवाओं के बारे में उनको इल्म होता है ना उस तरीखे इलाज के बारे में उनको मालूमात होती है बारहाल चैर्मेंशिप के दोरान बोर्ड आफ इंडियन मेडिसिन यूपी में हमने नर्सिंग युनानी आयरवेद, फार्मेसी युनानी आयरवेद के डिपलोमा कोर्स चलाए और उसके इदारे सूबे में खुलवाए और उसको बोर्ड आफ इंडियन मेडिसन यूपी से मन्जूरी दी आज अलहमदुलिल्ला महा के फारिगें भी जो नर्सिज हैं आयरवेद, युनानी की और फार्मेसिस्ट हैं आयरवेद, युनानी के और मुक्तलिफ इदारों में युनानी हॉस्पिटल्स और आयरवेद हॉस्पिटल में अपने खिद्मात अंजाम दे रहे हैं तो ये इदारा भी इसकी पुष्ट पनाई पर रहनुमाय तिप की पुष्ट पनाई पर एहम रोल इसका है तो तमाम जो इसकी जामिया रेमेडीज की प्रोड़क्ट की खसूतियाद या जामिया तिप्या देवबन का वजूद या उसकी क्वालिटी या शमीम एहमसईदी हॉस्पिटल फॉर जॉइंट स्पेन फंडिट बाई मिनिस्ट्री आफ आई यूस गॉर्मिंट आफ इंडिया या पैरामेडिकल कॉलिज जामिया आपके सामने मैंने मुक्तसर उनका तारूफ रखा और उसका मकसद रहनुमाय तिप चैनल को यूट्यूब पर चलाने का मकसद आपके सा ने रखा मैं समझता हूँ कि वक्तन फवक्तन आपसे इस चैनल के जरीए मुलाकात होती रहेंगी जहां तक लेक्चर्स का तालूख है वो आपके सामने इदारे से मुतालिख जो प्रोफेसर और रीडर लेक्चरर हजराते हैं उनके लेक्चरर लेक्चर्स आपके सामने पेश किये जाएंगे हिंदुस्तान में जो इसके अलावा दूसरे इदारे हैं चाहे वो गौर्मेंट तिब्या कॉलिज हो या प्राइवेट कॉलिज हो उनके भी जो स्टूडेंट्स हैं या वहाँ पर जो तद्रीशी स्टाफ हैं वो अगर वाईश रखते होंगे या चाहेंगे हमारे इस चैनल रहनुमाय तिप से जुड़ने के लिए या अपने उनके कोई लेक्चर्स होंगे या जो भी उनका तहकी की जो उनका जो उन्होंने तहकी की होगी उससे मतालिख जो मसौदा होगा वो वीडियो क्लिप के जरीए अगर हमें भेजेंगे तो हम इंशालला रहनुमाय तिप पर उसको प्रिफरेंज देंगे खास तोर पर सेंटल कॉंसिल आफ इंडियन मेडिसन के जो जिम्मेदार हैं सेंटल कॉंसिल फॉर रिसर्च यूनानी मेडिसन के जो जिम्मेदार हैं डिरेक्टर जनरल हैं मिनिस्ट्री आफ आई यूज के जो सेक्रेटरी या एडवाइजर हैं उन सब को इस चैनल के जो उस वक्त की मालूमात होंगी जो जापतों में अमेंडमेंट होगा या तहकीक होंगी वो आपके सामने इस चैनल के जरीए हम उनको आपके रूबरू कराएंगे आखिर में फिर इसी उम्मीद के साथ जिस तरह से आप लोग जो वीवर्स हैं रहनुमायतिप के वो महबत बख्ष रहे हैं वो आगे भी इसका सरक्ल बढ़ेगा अपनी गुफ्तगू के आखिर में आपको कुछ एहम बाते बताना चाहता हूँ आप से गुजारिश है कि हमारे इस चैनल के तमाम वीडियो को लाइक करें रहनुमायतिप चैनल को अपने दाएने हाथ वाला सब्सक्राइब का बटन दबा कर सब्सक्राइब करें नेज उसके बराबर में एक बैल आईकॉन है उस पर भी किलिक करें ताकि हमारे हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन फौरण आप तक पहुँच सके और हमारी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें हमारे सबी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एमेजॉन से खरीदारी का लिंक भी दिया हुआ है जहां से आप जामियर एमेडी और जामियर हेल्थ केर के एहन तरीन प्रोड़क्ट्स की खरीदारी भी कर सकते हैं इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ असलाम आलेकू